अज़ की यातरा सुरू करते हैं हर्पी पोड़ी हरदवार की हरदवार में कभी धूप निगलती है कभी काले काले बादल चाते हैं इस दोरान गंगा सनाम करने वालों को कोई फरक नहीं पड़ता अपनी मस्ती में गंगा सनाम करने में बिजी रहते हैं जैसा की आप देख रहे हो चाए धूप निगले चाए बारिस हो चाए काले बादल चाहे आस्ता की डुपकी लगाने वालों को इससे कोई सरोबार नहीं है अपना मस्ती में गंगा सनाम कर आस्ता की डुपकी लगा कर महा गंगा का आसिरवात पराप्त करते हैं पाड़ी छेतरों में भारी वर्सा होने के कारण गंगा जल में काफी रेत आ रही है जैसे कि आप वीडियो में देख पा रही हो गंगा जल में मिट्टी की मातरा काफी है फिर भी सर्दालू की आस्ता और सर्दा को देखते वे आप वीडियो में देख पा रही हो वो सरदालू गंगा सनान करते वे आस्ता की डूपकी लगा रहे हैं लेकिन गंगा जल के पानी से उनको कोई फरक नहीं पड़ता कि उसमें मिटी है या रेद पहा कर आ रहा है हर की पैड़ी हरदवार का परमू घाट है वैसे तो काफी घाट है बिरमकूं गाट, मेला गाट, मालीवे गाट, गंटागर गाट नाई गाट, सीव गाट, गौ घाट लेकिन हर की पैड़ी परमू गाट होने के कारण सरदालों यहीं पर ही गंगा सनान करते है और आस्ता की डूपकी लगाते है तो और यहाँ पर ही गंगा सनान करकर वो मामंसा देवी के मंदिर भी धर्षन करने जाते हैं नाई घाट पर सरजालों मुंदन कराने आते हैं वहीं पर मुंदन कराकर गंगा सनान करकर फिर आस्ता की डुप्टी लगाकर मां गंगा का आशिरवार लेते हैं इस समय आप देख रहे हो महिला घाट का सुन्दर नजारा ताजा दिरस से आज का सरदालों यहाँ पर पूजा पाट के साथ साथ गंगा सनान करते वे दिखाई दे रहे हैं अभी हरदवार के सभी परमुन घाटों पर सरदालों की संख्या काफी कम दिखाई दे रही है लेकिन आने वाले दिनों में सराद पक्स सुरू हो जाएगा तो सभी सरदालों की भीड आनी सुरू हो जाएगी और सराद पक्स के बाद ही नवरात्रे सुरू हो जाएगे फिर मंसा देवी मंदिर चंडी देवी मंदिरों पर काफी कराउग देखने को मिलेगा आपको आप देख रहे हो ताजय दिरस से महिला गाट का बहुती सुन्दर नजारा दोस्तों आपका हर दुआर इसी केस के बारे में कोई भी सवाल हो तो आप में इसे कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं कमेंट बोक्स में जै गंगा मैया हर अर्मादे जरू लिखना अच्छा दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई वीडियो के साथ जै गंगा मैया